Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Beacon Trusteeship Limited का ये एक अपकमिंग ipo है जो कि आज के दिन ओपन होने जा रहा है। जानेंगे complete analysis, business model, financial condition, performance, GMP कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, अप्लाई करें या फिर अवॉइड, कंप्लीट एनालिसिस आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ipo जो है 28 मई को ओपन हो रहा है आज के दिन, 30 मई को क्लोज किया जाएगा। 3 डे ipo 32.552 करोड़ का बुक बिल्ड इशू ipo, जिसमें से 38.72 लाख शेयर्स का फ्रेश इशू 23.23 करोड़ अमाउंट का फंड रेज किया जा रहा है और 15.48 लाख शेयर्स का ऑफर फॉर सेल के थ्रू इशू करी 9.29 करोड़ का अमाउंट का। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया गया 31 मई का और लिस्टिंग डेट रखा गया 4 जून का और एनएसई एसएमई पे लिस्टेड किया जाएगा। 57 टू 60 रुपीज पर शेयर की प्राइस बैंड, 2000 शेयर्स की lot size, B line capital advisors lead manager, spread security market maker और के फिनटेक रजिस्ट्रार है। वहीं प्रोमोटर की बात करें गाइस, यहाँ पे ऑफर जो दिया गया क्यूआईबी को 50%, एचएनआई को 15%, रिटेल को 35% का। क्यूआईबी में ही एंकर इन्वेस्टर भी इंक्लूड है और प्रोमोटर है Prasanna analytics private limited, mister Pratap Singh Indrajit Singh Nathani इसके प्रोमोटर है। प्री इशू होल्डिंग 67.88% का, पोस्ट इशू 46.14% का होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगा। एंकर इन्वेस्टर्स 9.25 करोड़ का फंड रेज कर चुका है। अब बिजनेस की बात करते हैं तो, तो कंपनी जो है 2015 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये डिबेंचर trustee है, एक डिबेंचर trustee कंपनी है जो कि trustee सर्विसेज अलग अलग एरियाज में, जैसे डिबेंचर trustee सर्विसेज हो गया, security trustee services, trustee to alternate investment fund, trustee to ESOP, securitization trustee और bond trusteeship services, escrow services, safe keeping and other related services का जो है सो मतलब ऑफर करती है। कंपनी जो है due diligence, custodial services, compliance monitoring, documentation, disclosure, record retention etcetera वगैरह भी प्रोवाइड करता है। कंपनी के सर्विस की लिस्ट की बात करें तो debenture service sorry debenture trusteeship में क्या है कि कंपनी जो सो इशूइंग जो कंपनी होता है, जो कंपनी इशूइंग कंपनी को असिस्टिंग करती है, असिस्ट करता है इशुएंस में, जो कि किसी भी टाइप का डिबेंचर्स में मतलब कि इशू करती है, उसमें मतलब कि इशूइंग कंपनी को असिस्टिंग असिस्ट वगैरह करता है, जिसमें इंक्लूड है एनसीडी मतलब नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। और सेकंड है सिक्योरिटी trustee फॉर लोन्स, मतलब कि कंपनी जो है एक Investment मैनेजर को अपॉइंट करता है, जिससे ट्रस्ट फंड्स मतलब कि जो बेनिफिशरीज होते हैं, जो लोन्स लेते हैं, उनके बेनिफिट के लिए ट्रस्ट फंड्स जो है सो होल्डिंग है, मतलब होल्डिंग ट्रस्ट फंड्स होती है, जिससे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेशन के लिए सेबी के साथ जो है सो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई कर सके और अकाउंट्स का बुक्स जो है मेंटेन कर सके, कॉन्फिडेंशियल भी मेंटेन, कॉन्फिडेंशियलिटी भी मेंटेन कर सके in respect to of the investments, the investment से रिलेटेड जो है सो कॉन्फिडेंशियलिटी भी मैनेज कर सके और मेंटेन कर सके। और अदर मैटर्स जैसे एज पर रिस्पेक्टिव एग्रीमेंट्स के अंडर होता है अदर मैटर्स, वो सभी मेंटेन कर सके ये कंपनी इसके सिक्योरिटी trustee फॉर लोन्स के लिए अंडर। ऑल्टरनेटिव Investment फंड्स, इसमें क्या है कि टाइमली डिक्लेरेशन किया जाता है, बनाया जाता है इन्वेस्टर्स को, जिससे टाइमली डिसबर्समेंट किया जा सके, इन्वेस्टर्स को इंश्योर करती है ये कंपनी। और Investment जो इंश्योर कर रही है, Investment जो हो रहा है ट्रस्ट में Investment हो रहा है उसको इंश्योर कर रही है जिससे accordance with the agreement segregation of assets को जो है इसके अकॉर्डेंस के अंडर में जो है बना सके। और, और जितने भी ट्रांजेक्शन है ये प्रॉपरली अकाउंटेड होता है एग्रीमेंट के साथ अकॉर्डेंस के लिए, जिसमें इंश्योर करता है ये कंपनी इस सर्विस के अंडर। और सिक्योरिटाइजेशन और एस्क्रो में कंपनी जो है ट्रांसफर जो इंश्योर करती है कि ट्रांसफर जो हो रहा है एस्क्रो अकाउंट से ये डेजिग्नेटेड कलेक्शन अकाउंट में ही सिर्फ बना बन सके, मतलब जा सके, या अदर अकाउंट स्पेसिफाइड जो किया जाता है फॉर्मल एग्रीमेंट में उसमें मतलब कि डायरेक्टली ट्रांजैक्शन हो सके। इसके लिए कंपनी एस्क्रो वगैरह करती है और ड्राफ्टिंग और रिव्यूइंग करती है एस्क्रो एग्रीमेंट का, और सेटअप करता है एस्क्रो मैकेनिज्म, डॉक्यूमेंटेशन और टाइमली मॉनिटरिंग का। थर्टी सितंबर 2023 के अकॉर्डिंग 69 एम्प्लॉयज़ कंपनी में टोटल थे। अगर हम फिनेंशियल की बात करेंगे 21 में 5.5 करोड़ का रेवेन्यू, 95 लाख का प्रॉफिट, 22 में वो 10.4 करोड़ का रेवेन्यू, प्रॉफिट है 3.6 लाख का, 23 में 15.7 करोड़ का रेवेन्यू और प्रॉफिट है 3.8 लाख का, 24 में 20.9 करोड़ का रेवेन्यू, 5.1 करोड़ का प्रॉफिट है। कंपनी का फिनेंशियल टॉप लाइन तो अच्छी ग्रोथ है, कंसिस्टेंट ग्रोथ है, लेकिन बॉटम लाइन में अगर देखिएगा तो 23 में और 22 में एवरेज परफॉर्मेंस, मतलब एवरेज ग्रोथ हुआ, लेकिन उसके बाद कंपनी 24 में बहुत अच्छी ग्रोथ है, 22 में बहुत अच्छी ग्रोथ है 21 के कंपैरिजन में, लेकिन 23 में एवरेज ग्रोथ हुआ प्रॉफिट, लेकिन 24 में वापस से बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। कुछ रिस्की पॉइंट भी है, तो क्या है कि रेगुलेशंस जो है इसमें चेंजेस आती है, जिसके कारण कंपनी के बिजनेस मॉडल को इम्पैक्ट कर सकता है, कॉस्ट में इंक्रीज हो सकता है। और इसका कोई भी रजिस्टर्ड ऑफिस अभी कंपनी के पास नहीं है खुद का, और कंपनी जो है बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग लिटिगेशंस इसके अगेंस्ट लगाया जा सक चुका है, जिसके कारण गाइस मतलब कि पास्ट में इसमें केस वगैरह बहुत आ चुके हैं, इसलिए गाइस कंपनी में थोड़ा सा एक रिस्क हो सकता है, मतलब रेप्यूटेशन थोड़ा सा इम्पैक्ट कर सकता है। प्लस बिजनेस भी जो है सब्जेक्ट टू एक्सटेंसिव सेबी से रिलेटेड कंपनी बिजनेस कर रही है, इसमें भी थोड़ा सा एक रिस्क हो सकती है। वहीं अगर हम जीएमपी की बात करेंगे तो कंपनी का जो जीएमपी चल रहा है नाइन्टी रुपीज़ का, मतलब जितना प्राइस बैंड है गाइस इसका वन पॉइंट फाइव टाइम का कंपनी का जीएमपी ट्रेंड करी, जिसके अकॉर्डिंग वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पर लिस्टिंग हो रही है, वन हंड्रेड फिफ्टी परसेंट का लिस्टिंग मिलेगा। मतलब गाइस कंपनी जो है वन हंड्रेड फिफ्टी परसेंट की लिस्टिंग करी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग डेब्यू करने जा रही है। बिजनेस की बात करेंगे, कंपनी जो है टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर का एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए बिल्डअप करना, बिल्डिंग अप करना चाहती है, और Beacon RTA services private limited में एक्विजिशन करना का एक्विजिशन करना चाह रही है, जो कि और इसको जो है फुल्ली ओन्ड सब्सिडरी कंपनी बनाना चाहती है, जिसे डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स, रजिस्ट्रार और शेयर ट्रांसफर एजेंट के सर्विसेज को कॉमेंस करके, मतलब पूरी तरह से अपना खुद का होली ओन्ड सब्सिडरी बनाना चाह रही है are Beacon RTA services private limited में एक्विजिशन करके। नए ऑफिस प्रेमिसेस का परचेज करना चाहती है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया। तो overall company security market related services जो है सो प्रोवाइड कर रहा है वन रूफ के अंडर। टॉप लाइन में अच्छी ग्रोथ है, बॉटम लाइन में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिला, ब्राइट प्रॉस्पेक्ट देखने को मिल रहा है, क्योंकि इकोनॉमी जैसे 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 इकोनॉमी ग्रोथ कर रही है गाइस, इस कंपनी का भी जो स्कोप जो है सिक्योरिटी मार्केट से सर्विसेज से रिलेटेड जो भी स्कोप है एक्सपैंड करेगा। मतलब जैसे इकोनॉमी ग्रोथ करेगा इंडिया में, उसी तरह इसको भी ग्रोथ देखने को मिल सकता है, एडवांटेज मिल सकती है।
और कंपनी जो है इस सेगमेंट में एक नीच प्लेस क्रिएट कर चुका है। ये फुल्ली प्राइस रखा गया। अगर आप इसमें मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए Investment करना चाहते हैं गाइस, क्योंकि आने वाले टाइम में कंपनी अच्छी परफॉर्म कर सकती है, और अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं ब्राइट प्रोस्पेक्ट्स के अकॉर्डिंग तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं गाइस। लिस्टिंग भी बहुत स्ट्रॉन्ग मिला है, लिस्टिंग के लिए भी आप कंसीडर कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।